नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल वेदिक दृष्टी पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ओम नमस्षिवाय दोस्तों 18 सितंबर 2023 हर्तालिका 30 के दिन अगर आप इस व्रिक्ष को मात्र छुकर आजाते हैं तो आपकी जन्मों की गरीबी दुख दर्द कष्ट पीडा उसी समय से मिटनी शुरू हो जाएगी और आप हो जाएंगे धनवान माला माल दोस्तों यदि आप आपके घर की सुख शांती संतान की कमी और धन की कमी या कर से परिशान है या आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है और आपके कार्य नहीं बन रहे हैं तो दोस्तों 18 सितंबर 2023 हर्तालिका 30 पर इस व्रिक्ष को मात्र छुकर आजाना उसके बाद आप देखेंगे कि क इस बार 18 सितंबर को सबसे बड़ी 30 हर्तालिका 30 बढ़ने जा रही है और दोस्तों इस दिन राज योग कालसर्प दोश के साथ 7 धन लक्षमी योग भी बन रहा है जिसकी वजह से इस 30 का बहुत अधिक महत्व बढ़ गया है इसलिए दोस्तों वीडियो को आखिर तक जरू दिया तिथी को हर्तालिका 30 का वरत रखा जाता है धार्मिक कथाओं के अनुसार माता पार्वती ने भगवान शंकर को पती स्वरूप में पाने के लिए इस दिन से ही तब की शुरुवात की थी उनके कठोर तब से प्रसंद होकर भगवान भोलेनाथ जी ने उन्हें आशि दिया था जिसके फलस्वरूप माता पार्वती ने उन्हें पती स्वरूप में प्राप्त किया यही वजह है कि कुमबारी लड़कियां भी मन्चाहेवर के लिए इस वरत को रखती है दोस्तों देवी पार्वती ने कुवारी अवस्था में इस वरत को किया था इसलिए इस इस वरत को सुहागिन महिलाओं के साथ साथ कुमवारी कन्याएं भी अच्छे वर की प्राप्ती के लिए रखती है। 12 सितंबर को हरतालिका 30 की पूजा के शुभ महूर्ट इस प्रकार है सुभा का। का समय रहेगा शाम 5 बचकर 49 मिनट से लेकर 7 बचकर 9 मिनट तक। शाम को प्रदोश काल में की गई पूजा भगवान शिव और देवी पारवती बहुत जल्दी स्विकार करती है। इसलिए प्रदोश। कहा गया है और इन व्रिक्षों में स्वय भगवान भोलेनाथ और नारायन वास करते हैं और आज मैं आप लोगों को पावन व्रिक्ष के बारे में बताऊंगा जिनको इस हर्तालिका 30 के दिन चुलेने मात्र से आपकी जन्मों जन्मों की गरीबी मिट जाएगी क्योंकि दो स्वरूप कहे गए दोस्तों हमारे धर्म शास्त्र में इन पेड़ पौधों को देवता मानकर हम इनकी पूजा करते हैं और हमें इनकी पूजा करनी भी चाहिए क्योंकि साइन्स भी कहता कि पेड़ पौधे मनुष्य को बिना किसी स्वार्थ के वायू प्रदान करते हैं औ लेकिन मनुष्य को शीतल चाया प्रदान करते हैं, तो दोस्तों इस समय कुछ ऐसे पेड़ पौधे हैं, जो हमारे धर्म शास्त्र में कहे गए हैं, कि इनको छूने मात्र से व्यक्ती के बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं, और व्यक्ती का सौभाग ये चमक जाता है, दोस शको व्रिक्षों का राजा कहा जाता है, क्योंकि previous जो आयु होती है, वो सबसे ज्यादा होती है, इसलिए भगवान श्री कृश्न ने स्वयं कहा कि व्रिक्षों में पीपल हूँ, तो दोस्तों चलिए, अब मैं आप लोगों को उन पावन व्रिक्षों के बारे में परिशानिया भी खत्म हो जाएगी क्योंकि यह जो पेड़ पौधे हैं ये चेतना युक्त हो जाते हैं यानि कि इस दिन इन में चेतना आ जाती है और हर तालिका तील के दिन स्वया भगवान विश्नुजी इन व्रिक्षों में करते हैं इस वजह से इन में शक्ती आ जाती है और ये पेड़ पौधे जागरित अवस्था में आ जाते हैं, दोस्तों इस समय इन पेड़ पौधों को मात्र जाकर छूटे खास करके जो देवी स्वरूप कहे गए यानि मा लक्षमी स्वरूप माने गए भगवान विश्नुजी के स्वरूप माने गए हैं, तो इन पेड़ लोगों को कुछ ऐसे विरिक्ष के बारे में बताऊंगा। दोस्तों आपको आपके घर के आसपास बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे दोस्तों सबसे पहला जो विरिक्ष है जिसे विरिक्ष के बारे में मैं बात करने वाला। हुवा है केले का व्रिक्ष जी हा केले का व्रिक्ष आपके घर के आसपास मिल जाएगा इसमें। ब्यापार चलने लगता है, बंद पड़ी किस्मत भी साथ देना शुरू कर देती है और भाग्य आपका सात्वें आसमान पर रहता है। बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं, जीवन में सफलता आपको जरूर प्राप्थ होती। अरतालिका तीज के दिन अगर एक लोटा जल गुरुवार के दिन दिया जाए हल्दी चना किश्मिश डाल कर तो जीवन में यश्मान सम्मान की प्राप्ती और संतान की प्राप्ती होती है। अगला व्रिक्ष है दोस्तों तुलसी का पौधा, दोस्तों तुलसी के पौधे को अगर आप छू कर आ जाते हैं तो जीवन के कश्ट मिटते हैं इसमें। भी माता लक्ष्मी का वास होता है, तुलसी के पौधे को छूने से भी आपकी गरीबी ततकाल मिक्ती है, महालक्ष्मी की कृपा बरसती है, घर से दुरभाग्य दूर होता है, इसलिए हर तालिका तीज के दिन पीपल के व्रिक्ष के साथ साथ तुलसी का पौधा भी आपक बहुत ही लाब और कल्यानकारी है। इसमें स्वय नारायन और माता पार्वती वास करती है। दोस्तों बेल का व्रिक्ष भी चूकर आजाए। यह भी बहुत ही शुब माना जाता है। इसमें भी सभी देवी देवता निवास करते हैं। विश्नु जी वास करते और माता लक्षमी जी वास करती है। तो हर तालिका 30 के दिन आपको पीपल के व्रिक्ष को जरूर चूकर आजाना सुबह या फिर शाम के समय चूकर आए। और जब पीपल को आप चुएंगे तो ओम नमो भगवाते वासुदेवाया इस मंतर का जाब करते हुए। पूरी होगी बाकी आपकी। मर्जी दोस्तों इतना पौवर्फुल ये उपाय की इसको करने से आपके जीवन के दुरभाग्य दूर होंगे। कष्ट मिक्टे जीवन से गरीबी दूर होती है। दोस्तों पीपल के व्रिक्ष में वैसे तो सभी देवी देवता निवास करते हैं। लेकिन हर्तालिका तीज के दिन भगवान विश्नु और माता लक्षमी स्वय निवास करने आती है। भगवान भोलेनात को अपने पती के रूप में स्वीकार कर लिया था। उन्होंने बाल्यावस्था में ही 12 वर्षों तक हिमालय के किनारे बैठ कर कठिन तब शुरू कर दिया। अपने स्तंभ के दौरान उन्होंने बिना कुछ खाए पिये अपना जीवन व्यतीत किया। उन्होंने जीवित रहने के लिए सूखे पत्ते और हवा खाकर ही कई वर्षों तक गुजारा किया। देवी पार्वती को इस स्थिती में देखकर उनके पिता बहुत दुखी रहते थे। देवी पार्वती की तपस्या को देख भगवान विश्नु प्रसंद हो गए। जिसके बाद महर्शी नारद उनके पिता के पास भगवान विश्नु का रिष्टा लेकर पहुँचे भगवान विश्नु से रिष्टे की बात सुनकर उनकी खुशी का तो ठिकाना नहीं रहा उन्होंने एक बार में ही स्वीकृती में हामी भरती जब माता पार्वती को इस दुखी क्यों है तब उन्होंने अपनी सखी को उत्तर देते हुए कहा वे इतना कठिन तप और व्रत भगवान भोलेनाथ को पती रूप में पाने के लिए कर रही है लेकिन उनके पिता उनकी शादी भगवान विश्नु से ही करवाना चाहते थे तब उनकी सखी ने उन्हें वन में तप करने की सलाह दी उनके कहने के अनुसार देवी पार्वती ने एक गहरे वन में पहुँच गई वहाँ एक गुफा में बैठ कर तपस्या करने लगी उन्होंने स्वयन को पूरी तरीके से भगवान शिव की भक्ती में लीन कर लिया भादरपत के शुकल पक्ष की तृतिया तिथी के दिन देवी पार्वती ने रेच से शिवलिंग रन बनाया और रात भर जागकर भगवान भोलेनात की स्तुती की माता पार्वती के इस समर्पन को देखकर भोलेनात प्रसंण हो गए और उन्हें स्वयन को उनके प दुशाल दामपत्य जीवन का सुख प्राप्त होता है इसलिए हर तालिका 30 के इस वरत को इतना महत्वपूर्ण बताया जाता है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट में लिखे हर हर महादेव ओम नमह शिवाय और साथ ही इस चैनल पर यदी पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दे धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए